Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी को मेरा प्यार भरा राधे राधे। और देख लिए आप सभी अब तक तो समझ ही गए होंगे कि आज किनका श्रृंगार मैं आपको दिखा रही हूँ। एक्चुअली ये श्रृंगार पहले हो चुका था और मैं ये वीडियो थोड़ा लेट लेकर आ रही हूँ क्योंकि व्यस्तता बहुत हो जाती है अगर कोई घर में छोटा मोटा भी त्यौहार हो तो। अभी आपको पता है पहले नया साल था और उसके बाद ये संक्रांति का था, तो ये संक्रांति स्पेशल जो इनका नए साल का श्रृंगार था उसका वीडियो आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो ये येलो ड्रेस में पहले तो तैयार हो रखे थे रेड एंड येलो के कॉम्बिनेशन में, और आज जो ये होने वाले हैं, जो आपने पहले वीडियो में भी देखा होगा, कंप्लीट मंदिर का जो ड्रेस है ब्लू एंड मस्टर्ड कलर में, तो उसमें इनका श्रृंगार होने जा रहा है। फाइनल लुक कुछ ऐसा आएगा, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत भगवान लग रहे थे। वैसे भी ये श्री विग्रह है, ये तो वैसे भी सांवरे हैं, बहुत सुंदर लगते हैं। तो बस चलिए आज इनका ही श्रृंगार करती हूँ और इस वीडियो में बताऊंगी, कुछ लोग कहते हैं धोती कैसे पहनाते हैं, उनके पैरों के बीच में से वो कैसे फिक्स करते हैं, तो छोटी छोटी सी चीज़ें आपको बताऊंगी। और ये पोशाक भी घर में ही बनाई हुई है, पगड़ी, पगड़ी के अटैचमेंट, ईच एंड एवरीथिंग घर की बनाई हुई है। और छोटे छोटे टिप्स दूंगी कि आप कैसे कुछ कुछ चीज़ों को यूज़ करके आप अपने विग्रहों का श्रृंगार बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत तरीके से कर सकते हैं। तो बस चलिए शुरू करते हैं और आप दर्शन करिए पहले इनके ओवरऑल लुक के, बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। और अगर आप राधा रानी को देखेंगे ना तो कहेंगे आ हा हा, मज़ा ही आ गया। इसके बाद आपको वो वीडियो भी मिल जाएगा, बहुत सारे लोग डिमांड करते हैं, इसलिए अब मैं ये श्रृंगार दर्शन के भी वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए चोली मैंने पहना दी है और ये धोती मैंने प्रॉपर स्टिच वाली बनाई है। बस इस धोती में क्या होता है, जो प्लेट डालते हैं ना फ्रंट में, वो हिस्सा जब ऊपर हम टक कर देते हैं और फिर बीच से ये हिस्सा इस तरीके से दोनों पैरों के बीच में से निकालना होता है। प्लेटें सेट करते हुए आप इस तरीके से अगर बीच से निकाल देंगे तो पूरा इस्कॉन स्टाइल आपका धोती का लुक आ जाएगा। और इतने हिस्से में ही बस लेस लगाई जाती है, बाकी सिंपल साइड लॉक करने वाली लेस ही लगाई जाती है। तो प्रॉपर स्टिच्ड धोती है ये, पैरों की पायल ये पहन चुके हैं दोनों पैरों की, और इतना श्रृंगार इनका मैं कर चुकी हूँ क्योंकि श्री विग्रह होता है तो डायरेक्ट लाइव वीडियो में हम इनको बिना वस्त्रों के नहीं लेकर आ सकते, बस इसलिए। तो बस आप देखिए चोली इनको पहनाई है, सबकी चोली एक जैसी बनाई थी। अगर आपने नहीं देखी हो ड्रेस का वीडियो तो आप देख लीजिएगा, मैं लिंक आई बटन में आपको दे दूंगी और डिस्क्रिप्शन में भी, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके की ये ड्रेस थी। मैंने जो पोशाक दर्शन का वीडियो बनाया था उसमें पूरी डिटेल दी है कि ड्रेस कैसे बनाई जाती है और कैसी बनी थी। तो इसकी चोली भी सेम उसी तरीके से बनी हुई है। और हमेशा की तरह मैं दो पटके दूंगी, एक ऑरेंज है, ये वीडियो में आपको हल्का सा रेड लग रहा होगा, और उसके साथ साथ जो कंट्रास्ट पूरे मंदिर में ब्लू बना है वो। तो पहले एक पटका इनका सेट करेंगे, उसके बाद हम दूसरा वाला देखेंगे। तो अभी इस वीडियो में पूरा अनकट वीडियो है, आपको दिखेगा मैं कैसे लगा रही हूँ, नहीं लगा रही, फिर हटा रही हूँ, फिर लगा रही हूँ, क्योंकि मुझे बहुत टाइम लगता है। जब तक मन नहीं भर जाता है, जब तक या फिर भगवान का मन नहीं भर जाता, तब तक वो मुझसे करवाते ही रहते हैं। ये मेरा अनुभव है, आप चाहे आप इसको किसी भी तरीके से समझ सकते हैं, अपने अपने बस भाव होते हैं। तो मुझे ये सब चीज़ें करने में बहुत टाइम लग जाता है क्योंकि मैं बारीकी से करती हूँ, बस इस वजह से। और सारी प्रिपरेशन करने के बाद जब श्रृंगार करने बैठते हैं उसके बाद भी आराम से पौन घंटा से 1 घंटा तक लग जाता है। तो बस देखिए किस तरीके से हो रहा है। एक पटका मैंने सेट कर दिया है, पीछे से लाके दोनों हाथों में से निकाला है और चोकर सेट में इनको पहना चुकी थी और एक लंबा हार मैंने बस डाल दिया है। और जो ये हार मोती का पहने थे, यही हार पता नहीं क्यों मुझे हर बार अच्छा लगता है। मैं एक और लेकर आई थी, मैंने पहनाया भी था पहले, फिर मैंने हटा दिया था। मैंने राधा रानी का श्रृंगार इनसे पहले किया था तो उनको पहना के देखा, फिर मुझे ऐसे लगा यही वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो फिर मैंने हटा दिया। और जबकि उसको लाए हुए मुझे 1 साल हो गया है, लेकिन भगवान उसे पहनना ही नहीं चाहते हैं। और वो पर्सनली देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और कॉस्टली भी है, लेकिन फिर भी यही वाला हार हर बार ड्रेस पे इतना सुंदर लगता है और वो वाला रखा रह जाता है। तो छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं, शायद भगवान को नहीं पहनना होगा इसलिए। और ये जो देख रहे हैं आप, जो चूड़ा स्टाइल में कंगन बनाए हैं, तो ये पूरा मैंने घर पे बनाया है। अगर किसी को बनाना सीखना हो तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं बताऊँगी कैसे बनाते हैं। और इसमें जो ब्लैक कलर का पीछे आप देख रहे हैं, ये नज़रिया होता है, ये भगवान हमारे पहले से ही पहने रहते हैं परमानेंट। एक्चुअली अब ये क्यों पहनाते हैं, ये तो भगवान है, इनको किसकी नज़र लग जाएगी, भाई लगेगी ना, इतने सुंदर लग रहे हैं, क्यों नहीं लगेगी। तो बस इस भाव से मैं पहना के रखती हूँ, बाकी और कुछ भी नहीं है। अपने अपने भाव हैं, आप चाहे तो पहनाएं चाहे तो ना पहनाएं। अब देखिए आजकल बड़ी सुंदर सुंदर बिंदियाँ आती है ना, कलरफुल स्टोन वाली, तो इस तरीके का मैं बिंदी का पत्ता ला के रखती हूँ। इससे ना भगवान की अंगूठियाँ बना देती हूँ, पैरों में लगा देती हूँ, जैसे राधा रानी के बिछुए बना देते हैं इससे, माता रानी के बिछुए बना देते हैं और उनके हाथ पे आशीर्वाद देते हैं तो वहाँ पे लगा देते हैं। और भगवान की ड्रेस की मैचिंग बिंदी लगा के इस तरीके की उनकी अंगूठियाँ बन जाती हैं, तो बड़ा सुंदर हो जाता है। यही छोटी छोटी सी चीज़ें आप भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है भगवान की अंगूठी कहाँ से मिलेगी, इस तरीके से ही बनाती हूँ भाई मैं, आप भी बना सकते हैं। बहुत ही छोटा छोटा चीज़ें होती हैं, हम अपने तरीके से लगा लें तो बहुत ही अच्छा हो जाता है। अब देखिए रेड कलर की ड्रेस थी ना पहले वाली, तो पगड़ी उनकी बंधी हुई थी रेड एंड येलो में, और मैंने वही बालों को हटाया नहीं, पूरा अटैच था पगड़ी उनके बालों के साथ, तो मैंने हटाते समय बड़ी सावधानी से हटाई थी कि उनकी पगड़ी ना खुले। अब मैं इसका येलो पार्ट आगे रखूँगी और रेड पार्ट को पूरा हाइड कर दूँगी जब उनको फाइनल पगड़ी पहनाऊँगी तब।
तो अभी मुझे रेड नहीं चाहिए, मुझे तो ब्लू चाहिए, बट मस्टर्ड एंड वो है तो इस अकॉर्डिंग मैंने मैच करके ले लिया है। लेकिन पहले मैं इनका पटका सेट करूंगी फिर बाल, वरना बालों के साथ बाल इतने हैवी हैं घुंघराले वाले, फिर पटका सेट नहीं हो पाता, इसलिए। तो देखिए पहले हम इनको मैचिंग का ब्लू वाला इनका पटका दे देंगे, उसके बाद ही हम करेंगे। अब देखिए किस तरीके से देना है, आप वीडियो में ध्यान से देख रहे होंगे कि मुझे कितने जतन करने पड़ते हैं तो पूरा सेट करने के लिए। और फाइनल सेट तो ये तब होगा जब हमारे भगवान अपने स्थान पे विराजमान हो जाएंगे। तो देखिए इसका इस तरीके से लुक देने के लिए मैं यहाँ पे एक छोटी सी पिन लगा दूंगी, सेट कर दूंगी। और भगवान के हाथ में यहाँ पे हल्का सा वो जो ग्लू टैग आता है ना, जो इजीली मूव हो जाता है, तो उससे उनकी रेड वाली चुन्नी के पास लगा दूंगी उसको, तो उस चुन्नी के ऊपर चुन्नी ये सेट हो जाएगी। और चुन्नी में नीचे प्लीट डालने के लिए उसको छोटा सा पिनअप कर दूंगी, एक ये इस तरीके की जो पिन आती है ना उससे। तो देखिए यहाँ पे हल्का सा वो लगा दिया और वहाँ पे वो चुन्नी सेट हो जाएगी। लेकिन वो प्लीट नहीं बन रही थी तो मैंने यहाँ पे इसको सेट करके इस पर एक पिन लगा दूंगी मैं इस तरीके से, ताकि इसका कर्व अच्छे से आ जाए और इसकी प्लेट बड़े अच्छे से मेंटेन रहे। तो देखिए यही छोटे छोटे से ना जुगाड़ करके हम इनका अच्छा श्रृंगार कर सकते हैं। आपने इस्कॉन वगैरह में भी देखा होगा ड्रेसेस कैसे एक यू करके पूरा ऐसे रहती हैं हवा में, तो वो हवा में नहीं रहती, वो धागे से की जाती हैं। वो धागे कहीं कहीं उनके चारों तरफ दीवारों में टक होते हैं, उस तरीके से उनकी ड्रेस सेट की जाती है। तो बस इसी तरीके से छोटे छोटे से जुगाड़ करके ना हम भी घर में बहुत सुंदर इस्कॉन जैसा पूरा लुक दे सकते हैं भगवान को। तो बस इसी तरीके से करना है, बहुत बारीकी से। और आप दर्शन करते जाइए, बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपको श्रृंगार कैसा लगा। अगर पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा और मुझे सपोर्ट करिएगा। तो मैं पगड़ी मैंने उसी तरीके से पहना दी और अब मैं इसके ऊपर ब्लू कलर का सिल्क का कपड़ा है जो मेरा, इस पर पूरा अच्छे से मूव करते हुए पगड़ी बांधती जाऊंगी। तो पगड़ी बांधने में ना अगर दो लोग हों तो बहुत अच्छे से बन जाती है, बट मेरे पास तो कोई होता नहीं है तो मैं अकेले ही करती हूँ, तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है क्योंकि उतनी सफाई से मुझे शायद बांधनी भी नहीं आती है। बस जैसी आती है और जैसी भगवान मुझसे बंधवा लेते हैं मैं वैसी बांध देती हूँ। तो देखिए किस तरीके से इसको घुमाते हुए, प्लेट डालते हुए इसको बांधते जाना है। और थोड़ा सा वीडियो में आपको दूर से दिखता है तो विग्रह छोटा लगता है, बट 12 इंच यानी कि 1 फुट का विग्रह है, तो थोड़ा सा हैवी हो जाता है। बाल वाल लगाने के बाद अच्छी खासी बड़ी पगड़ी बनती है इनकी। और इस पगड़ी को जब लगाएंगे तो जो छोटे से पिन आते हैं ना, जिनसे अभी टक किया था, उन्हीं पिनों से हम बस इस तरीके से लगाने हैं कि भगवान को कष्ट ना हो, उनको पिन ना लगे, बस उनके बालों में और पगड़ी में, कपड़े में ही पिन रह जाए। तो उस तरीके से सेट करते हुए हम यहाँ पे सारे पिन से लगा देंगे और येलो वाला पार्ट बाहर निकालेंगे, रेड वाला पार्ट इसी ब्लू के साथ हाइड हो जाता है तो वो दिखेगा ही नहीं। तो बस इसी तरीके से छोटी छोटी चीज़ें करके भगवान का श्रृंगार करती हूँ।
आपको अगला किसका श्रृंगार देखना है, राधा रानी का श्रृंगार अगर आप देखना चाहें तो मैं आपको वीडियो शेयर कर सकती हूँ। तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप मुझसे किस तरीके के वीडियो चाहते हैं। बहुत सारे लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं, करते हैं, इस वजह से मैं इनका वीडियो लेकर आई। एक मेरी सब्सक्राइबर है नीलम जी, उन्होंने कई बार मुझे बोला इस तरीके के वीडियो और डालिए, इस वजह से मैं ये वीडियो शेयर कर रही हूँ कि शायद जो लोग देखना चाहते हैं तो उनको दिखाने में क्या है। तो बस छोटी छोटी सी चीज़ें हैं। अगर आप और भी कुछ मुझसे पूछना चाहें तो बिल्कुल पूछ सकते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डायरेक्ट पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी में मेरा इसी नाम से है जिस नाम से मेरा चैनल है। और देखिए पगड़ी सेट करने के बाद फिर पगड़ी के अटैचमेंट की बारी आती है। तो पगड़ी के जितने भी अटैचमेंट होते हैं, जब मैं पगड़ी का कपड़ा रेडी करती हूँ, ड्रेस रेडी करती हूँ, उसके बाद सारी कलंगियाँ जितनी भी होती हैं अटैचमेंट रेडी करते हैं। तो इससे क्या होता है, रेडी करने से जब भी हम घर में पोशाक बनाते हैं तो हम अपने अकॉर्डिंग उनकी पगड़ी भी रेडी हो जाती है। अगर हम रेडीमेड लाएँ तो इस तरीके की पोशाक भी नहीं मिलती है। और दूसरा जो क्या होता है, छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं, जो पगड़ी स्पेशली होती है, तो आप जितनी ज़्यादा पगड़ी लेते जाओ, जितनी हैवी चाहिए हो, सुंदर चाहिए, एक तो ऐसा लुक नहीं आता और दूसरा बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली होती है। ये जो मैं पोशाक बना रही हूँ, ये पोशाक बहुत सारे लोग अभी बना के रेडी करके सेल कर रहे हैं कुछ लोग। तो मैंने एक बार किसी से पूछा था, मैं इस पर नाम नहीं लूँगी उनके चैनल का, सिर्फ 9 से 10 इंच की ड्रेस का प्राइस उन्होंने इतना कॉस्टली बताया कि मुझे लगा इतने में तो मैं उनकी 2 जोड़ी ड्रेस रेडी कर सकती हूँ और शायद मैं पूरे मंदिर की ड्रेस भी रेडी कर लूँ। तो बस बनाना तो नहीं आता, लेकिन भगवान जितना बनवा लेते हैं उतना मैं बना देती हूँ। तो देखिए पगड़ी के अटैचमेंट लगाने के बाद कितना सुंदर लुक आता है, बहुत ही मनमोहन सूरत हो जाती है भगवान की। और इनकी बांसुरी दे दी है, जिसके बिना तो श्रृंगार अधूरा है। ऊपर मोर पंख और कलंगी लगा दी है। तो इनका फाइनल लुक देखिए, चरण दर्शन कीजिए पायल वाले, कितने सुंदर लग रहे हैं। और ये मेरा विग्रह पीतल का है, मतलब अष्ट धातु का है। और ये मार्बल का मैंने इसलिए नहीं लिया क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि श्रृंगार करते समय गलती से भी अगर खंडित हो गया तो मन में एक बोझ सा आ जाता है कि हमारी वजह से ये हो गया। तो इस तरीके के अगर आप पीतल के लेते हैं या अष्ट धातु के विग्रह लेते हैं तो आप निश्चिंत होकर उनका बड़े आराम से श्रृंगार कर सकते हैं। और इस श्रृंगार से पहले इनका दूध दही से अच्छे से जल से, गंगा जल से इनका स्नान किया था, करवाया था, उसके बाद इनका फाइनल श्रृंगार हुआ है। तो I hope आपको ये ठाकुर जी का श्रृंगार पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए। Thank you. Radhe Radhe.